हम लोगों को नेक्स्ट प्रियॉडिक प्रॉबर्टीज की बात करनी थी इलेक्ट्रो निगेटिविटी राइट इलेक्ट्रो निगेटिविटी क्या है इलेक्ट्रो निगेटिविटी इलेक्ट्रो निगेटिविटी इलेक्ट्रो के लिए अट्रेक्शन किन इलेक्ट्रो के लिए अट्रेक्शन वो इलेक्ट्रो जो बॉन्ड बना चुके हूँ जिनको हम लोग बोलते हैं, shared pair electron, तो क्या बोल सकते हैं, overall force of attraction towards the share pair electron, that is known as the electronegativity, अब जो लोग लास्टन पर नहीं थे एक बार वो देंदे, यह share pair electron क्या होता है, जैसे यह H है, यह X है, single bond में total दो electron होंगे, एक होगा H का और एक होगा X का, एक होगा H का और एक होगा X का, तो यह दो electron हैं, जिन्होंने sharing करी है, क्या करी है, sharing, तो यह क्या होगे, shared pair electron, electron, electron negativity क्या है, overall force of attraction towards the share pair electron, तो जो share pair electron होगा, उसके लिए जो attraction होगा, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, electron negativity, लिखना है, start करिएगा, overall force of attraction, overall force of attraction, overall force of attraction, towards the shared pair electron, towards the shared pair electron, electron, is known as the electronegativity, is known as the electronegativity, variation of electronegativity in periodic table, variation of electronegativity in periodic table, moving down the group, लिखेगा, moving down the group, electronegativity decreases, moving down the group, electronegativity decreases, moving left to right, moving down the group, electronegativity decreases, moving left to right in period, moving left to right in period, electronegativity increases, this, अग्ला पोण्लिखो, all the inert gases, all the inert gases, all the inert gases having zero electronegativity all the inert gases having zero electronegativity जितनी भी inert gases है उनकी electronegativity कितनी होती है zero लेको सब इलेक्ट्रो निगेटिविटी बराबर गूरो नी बिटा लिखने क्यों हो रही है ionization energy plus electron affinity divided by 2 electronegativity बराबर ionization energy plus electron affinity divided by 2 लेक्ट्रो निगेटिविटी बराबर इलेक्ट्रो निगेटिविटी को इस तरह से रिप्रेजेंट करता हुआ दिखेगा आपको ठीक है ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं कहीं पर ऐसा बड़ा सा एक्स दिखाई दे तो समझ लेक्ट्रो निगेटिविटी है बड़ा सा छोटा एक्स बड़ा अबे चो बड़ा एक्स तो ऐसा होता है पिटा इस्मॉल एक्स बास समझे मेरे हम क्या बोल ले यह स्मॉल एक से यह कैब अब समय आप समझ के अब स्वाज गया मतलब था यह स्मॉल एक्स से इसलिए हमने बड़ा सा चोटा एक्स इसमॉल एक्स ठीक है लोट कर लिए अब यह हैं धालिगा शेलिंग इफेक्ट और स्क्रेइनिंग एफेक्ट और स्क्रेइनिंग एफेक्ट सबसे आखरी वाली सेल को हम लोग क्या बोलते हैं वैलन सेल वैलन सेल के अंदर वाली सेल को पैनल्टी मेट सेल उसके अंदर वाली सेल को एंटी पैनल्टी मेट सेल बता चुके हैं आपको पहले ही valence cell है तो ये electron बैठा हुआ है valence cell में ये electron बैठा हुआ है penultimate cell में ठीक बात ये जो valence electron है इसका attraction होगा किस से? nucleus से यहाँ positive charge है electron पर क्या होता है? negative charge तो इसका attraction किस से है? nucleus से ये electron इन दोनों के बीच में क्या होगा? repulsion अब ये इसी बात है electron, electron, same charge है आपस में क्या होगा? repulsion तो ये electron ये nucleus इसके बीच में attraction है ये attraction कहीं न कहीं इसको खटक रहा है बात समझो तो ये इससे क्या कर रहा है? repulsion और ये क्या करना चाहेगा? ये repulsion इसलिए कर रहा है कि इसका attraction इससे खतम हो जाए ये मेरी बात समझना ये इससे repulsion इसलिए कर रहा है कि इसका इससे attraction खतम हो जाए तो हम दो सिस्टम आपको दिखाते हैं एक सिस्टम ये दिखाया एक और दिखाते हैं ये आपका हो गया valence cell ये valence cell ये इससे इसका attraction और ये आपका हो गया पहले में या दूसरे में इसका attraction कम करने की कोसिस करेगा तो ये कोसिस कामियाब होने के chance ज़्यादा कहां पे पहले में या दूसरे में दोनों KGMC में है तो chance कम है attraction खतम करने का एक KGMC में है और एक पहुँच गया मौरिसस के medical college में distance बढ़ गई ना सहाब distance बढ़ गई तो attraction आसानी से खतम किया जा सकता है बात समझो यहाँ पर क्या है जाब यहाँ पर distance कम है दोनों KGMC में यहाँ पर distance कम है attraction ज़्यादा है attraction ज़्यादा है तो इसको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी इसका attraction इससे खतम करने के लिए क्योंकि attraction यहाँ बहुत ज़्यादा है यहाँ पर attraction और लेड़ी कम है यह हलका सा रिपल्सन करेगा यह attraction खतम और electron अलग क्योंकि यहाँ पर तो attraction और लेड़ी बहुत कम है इसका काम क्या है इसका काम है इसके attraction को इससे कम करना, खतम करना, वो पहले से ही बहुत कम है, क्योंकि डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पे इसको कम मेहनत करनी पड़ेगी, और यहाँ पे इसको बहुत ज़्यादा, क्या मेरी बास सोच पा रहे हो, आसानी से अट्रेक्शन खतम कहां पे हो जाएगा, प बोस बोलते हैं हो गया साब इसक्रीन बेसिक मतलब है क्या वो समझना यार जो पेनल्टी मेट सेल का इलेक्ट्रॉन होता है जो पेनल्टी मेट सेल का इलेक्ट्रॉन होता है वह वैलन सेल के इलेक्ट्रॉन का जो नुकलियस से अट्रेक्शन होता है उसको कम करना चाहता है बा पर जो penultimate cell का electron होता है वो valence cell का electron जो nucleus से attraction रखता है उसकी attraction को कम करता है by the help of the repulsion that is known as the shielding effect or screening effect क्या screening effect समझ में आया नहीं आया नहीं आया क्या काम है screening effect का क्या खतम करना attraction किस से nucleus से किसका valence cell के electron का कौन खतम करता है penultimate cell का electron कौन खतम करता है penultimate cell का electron फिर सुनो एक बार क्या है shielding effect penultimate cell का electron attraction खतम करना चाहता है nucleus और valence cell का attraction को इसको में लोग क्या बोलते है screening effect और shielding effect नहीं समझ में आया नहीं आया पक्का आया तो तो बताओ जड़ा तुम बताओ मेरे भाई हाँ अभी पैट जा या खाले मत वाकर यह पहला यह दूसरा किस में screening effect ज्यादा है आवाज नहीं पहले में पहले में पहले में बताएं भी यह किस में ज्यादा है जल्ली बोलो पहले में बोलो वे बवाज इच्छा बोलो बटा विशाव बोलो पैज भाई अबू राग हाँ नें बताब पहले वाले सिस्टम में दूसरे वाले वे दूसरे में वे विशाल अब बास समझो ना क्या है screening effect क्या बास समझो रटो मत बास समझो है क्या screening effect penalty mid cell का electron valence cell का electron का attraction खतम करना चाहता है nucleus से यह क्या है shielding effect यह क्या है shielding effect क्या खतम करना चाहता है attraction क्या खतम करना चाहता है attraction तो जितनी आसानी से attraction खतम कर पाएगा उतना ही अच्छा तो shielding effect होगा जितनी आसानी से break up कर पाएगा करवा पाएगा उतना ही अच्छा तो और खतम होगा उतना चाहतो तो shielding effect होगा अभे है क्या shielding effect तो attraction मठ समझने ना क्योंकि shielding effect क्या मतलब क्या कि अगर समझ लोगे तो आजाएगा रटोंगे तो उल्टा फीधा लगने लगेगा shielding effect को attraction समझने लगते अभे attraction नहीं है Shielding Effect Attraction को तोड़ना है, attraction कब आसानी से तूट सकता है, जब दूर होगा, attraction कम होगा, तो आसानी से तूट सकता है, दूर कब होगा, जब number of cell जादा होगी, तो number of cell जादा होने से attraction कम होगा attraction कम होने से इसको मेहनत कम करनी पड़ेगी आसानी से इसकी बीच की कहानी खतम कर पाएगा और ये इसकी बीच की कहानी खतम करने को ही क्या बोलते है shielding effect जितनी आसानी से खतम करेगा उतना अच्छा क्या हो जाएगा shielding effect या screening effect बास समझ में आई भाई या अब सुनना किसको नहीं आई एक बार हाथ करो आवाज कहीं से आई नहीं आई आ गई बेरी गुट नीचे जाने पे अर नीचे मतलब पाई की निचे लिए फ्लोर पे नहीं नीचे जाने पर उड़ड़ी जाने पर इप्टा चला गया नीचे मुरने बर चले घेए अब बताओ पर रूर्ड़िक टेबल में लिवक में नीचे जाने पर नंबर ऑफसेल लगातार बढ़ती है सबस् another लगतिद्य जाएगी, attraction कम होता जाएगा, इसको महनत कम करनी पड़ेगी, आसानी से attraction खतम कर पाएगा, उतना अच्छा क्या होगा, shielding effect और screening effect, तो down the group, shielding effect या screening effect बोलो, बढ़ता या घटा, बढ़ता या घटा, बढ़ता, क्योंकि number of cell बढ़ती है, बात समझ में आ गई, आप सुनना, आ यह गलत है, यह गलत है, size पे depend करता है, ना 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 मेरे भाई, इधर जाने पे, screening effect और shielding effect, constant रहता है, कोई फरक नहीं पढ़ता है, screening effect और shielding effect पे, हम लोग क्या पढ़ रहे है, heading क्या है, shielding effect और screening effect, राइट, जो number of cell होती है, वो screen की तरह वर करती है, पहली screen, दूसरी screen, तीसरी screen, चौथी screen, इस वज़े से इसको लोग क्या बोलते है, screening effect, ठीक, अब सुनना, जब number of screen या number of cell बढ़ेंगी, यह क्या मानता है, यह सिर्फ इतना मानता है, कि जब number of cell बढ़ेंगी, घटेंगी, तभी attraction बढ़ेंगा या घटेंगा, जो इधर जाने पे radius क का मोती ना, बहुत माइनियूर सा change होता है, बहुत माइनियूर सा, हम ने भोला थना, अफसे atomic radius में इधर जाने पे घड़ती है, इधर जाने पे, बढ़ती है, यादिक नहीं यादे, इधर जाने पे बढ़ती है, दो picometer से 40 picometer, 40 से 80 picometer, ऐसे बढ़ती है, यहां दो, इधर जाने पर घटती है घटती कैसे दो पीको मीटर से 1.8 पीको मीटर 1.7 1.5 ऐसे मतलब में बात सोच पार हम क्या बोलना चाहरे है इधर घटने का जो डिफरेंस होता है वो बहुत कम होता है और बढ़ने का डिफरेंस बहुत तब ही तो हम बार बार आप से बोलते थे कियर यह ब नंबर आफ निगेटिव चार्ज बढ़ेगा तो रेडियस बढ़ेगी नंबर आफ पॉस्टिव चार्ज बढ़ेगा तो रेडियस घटेगी आइनिक रेडियस में हमने आप से बताया था यादेगी नहीं यादे लेकिन सबसे पहले क्या देखेंगे नंबर आफ सेल याद कि atomic radius बहुत ज्यादा बढ़ी या घटी, यह इतने से variation को नहीं मानता है, हाँ, बाठी कि इधर जाने पर atomic radius घटी है, इधर जाने पर बहुत तेज जम करके बढ़ती है, और इधर जाने में बहुत माइनूर सी घटी है, जिसकी वज़े से इधर screening effect क्या होता है, constant, इधर होता ह variable increase करता है, इतनी महनत मत करो, simple सी बात दिमाग में रखो, screening effect तभी बढ़ेगा, जब number of cell बढ़ेगी, काम खतम, number of cell सेम है, तो screening effect भी सेम होगा, अब बताओ, इधर से इधर जाने पर number of cell क्या होती है, constant, बता है तामने आपको, इधर से इधर जाने पर number of cell, constant, तो screening effect भी constant, इ screening effect भी बढ़ेगा, क्या बात clear, इधर फिर सुनना एक बार, इधर जाने पर number of cell बढ़ेगी, बढ़ेगी, इधर जाने पर number of cell बढ़ेगी, attraction कम होगा, यह आसानी से इसका attraction ब्रेक कर पाएगा, उतना ही अच्छा क्या होगा, screening effect और shielding effect, क्या इतनी बास तमझ में आई, इसी वज़े से, नीचे जाने पर, screening effect लगातार बढ़ता है, जब की इधर जाने पर क्या होता है, constant, क्या screening effect समझ में आ गया, किसी को ना समझ में आ, धिमे से इसारा कर दे, एक बार और बता देंगी, आ गया, ठीक बार, चलो, लिखना स्टार्ट करो, screening effect और shielding effect, बोले भिया, जैसे बोलें, वैसे लिखने न, पेनल्टी मेट सेल का इलेक्ट्रोन, इसकी अंग्रेजी बहुत जड़ी लिए, बन नहीं लिए, पेनल्टी मेट सेल का इलेक्ट्रोन, पेनल्टी मेट सेल का इलेक्ट्रोन, वैलेंस सेल के इलेक्ट्रोन से रिपल्सन करता है, पेनल्टी मेट सेल का इलेक्ट्रोन, वैलेंस सेल के इलेक्ट्रोन से रिपल्सन करता है, जिससे, जिससे, वैलेंस सेल के इलेक्ट्रोन का अट्रेक्शन, जिससे वैलेंस सेल के इलेक्ट्रोन का अट्रेक्षन नुकलियस से डिक्रीज कर पाए, नुकलियस से डिक्रीज कर पाए, इसी को Shielding Effect और Screening Effect कहते हैं इसका मतलब जितनी आसानी से Attraction खतम हो जाएगा इसका मतलब जितनी आसानी से Attraction खतम हो जाएगा इसका मतलब जितनी आसानी से Attraction खतम हो जाएगा उतना अच्छा उतना अच्छा तोच्छा से शलीं ऐफेक्ट खतम हो जाएगा अरते हैं जबीफ सरस्ट पनीत है एक लंट ही किहा? अग्ली लाई ynnदे अग्ली लाईन से अग्ली लाईन से चैके अबने गरोप्स को जो अबन दारोप्स को डाल प्योविंग तव जोविंग फिक्ट इन्द इन्द उप इस तव नवेश बाड तरहिए but moving left to right but moving left to right is screening effect will be constant because number of cell will be constant because number of cell will be constant because number of cell will be constant note have you? yes, no, constant means constant constant means fix fix means fix yes, no, constant means what happens? number of cell? no, constant means number of cell remains left to right radius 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 is not but number of cell remains shielding effect radius depends not shielding effect attack peripend cell differing ? cell same s rein कि बूए बात क्लियर हो गई, ठिक। अब यह दोना फिकर्ड मनाइए ? यह भी बनाइए ? यह भी बनाइए ! अब अनोड कर लिया ? निचे लिखू !! पता हो क्या लिखें, पहले का जादा या दूसरे का, नीचे लिखू, सेकेंड वाले का स्क्रिणिंग एफेक्ट पहले वाले से जादा होगा, हाँ भी है नोट कर लिया, इसेटेंड वाले का एक पहले वाले सज़ादा क्योंकि सेकेंड वाले में नंबर आफ सेल जादा तो अगर आप से क्वीज़ पूचे कि वार्ट इस स्क्रीणिंग इफेक्ट बोलना दो लोग की बीजगे डाइबोस करा दिया जाए तो उसको बोलतें इस बतला वेकिव बात तो इसको लोग क्या वोलते हैं शेल्डिंग एफेक्ट और स्क्रीनिंग एफेक्ट टीक है याद रहेगा नीची जाने पर बढ़ेगा इधर जाने पर क्या रहेगा ठीक है हमें कुछ बाते फटा फट जरा याद दिलाओ कि मेन प्रियोडिक प्रॉपल्टिस खतम हो चुकी है कुछ बखवास टैप की बाकी है जिनका हमें खाली वेरियेशन बताना है कि डाउन दग्रूप क्या फरक पड़ेगा कुछ इले कुछ इसविडिक करे प्रियोडियस घरती या बड़ती है इधर जाने पर घरती है लगा आठर ठीक इतने टाइप की तीन टाइप की कौन सी को वेलेंट METALIC WONDERWALL Maximum, Wonderwall उससे छोटी Metallic उससे छोटी Covalent यादे कि नहीं यादे Ionic Radius किस पर apply करते हैं? Ion पर किस पर apply करते हैं? Ion पर apply करते हैं अगर Cell same है तो Number of negative charge इतना जादा होगा Ionic Radius उतनी जादा होगी Number of positive charge इतना जादा होगा Ionic Radius उतनी कम होगी अगर number of cell same है तो same नहीं है तो ये फंडा गलत है number of cell जादा तो ionic radius भी जादा बात clear भई या आगे आए थे हम लोग हम लोग को second property मिली थी that is the ionization energy इतना पता हो electron निकालने पर या add करने पर electron निकालने पर एक या दो एक electron निकालने पर जो energy देनी परती है उसको क्या बोलते है आइनाइजेशन इनर्जी, इलेक्ट्रॉन, क्या मॉलिक्ल से निकाल सकते हैं? नहीं, आइसोलेटेड गैसियस एटम और आएन, अकेला एटम या आएन उससे इलेक्ट्रॉन निकालने पे जो इनर्जी देनी पड़ते हैं, उसको क्या बोलते हैं? आइनाइजेशन इनर्जी, IE1 से ज़्यादा IE2 से ज़्यादा 3 से ज़्यादा 4 Generally Not always Generally not always एक question सुनना और answer बोलना बिना लिखे IE1 की value 2 kilocalorie IE2 की value 4 kilocalorie IE3 की value 40 kilocalorie IE4 की value 80 kilocalorie Valence electron Valence electron बेहतरीन सबसे ज़्यादा gap सबसे ज़्यादा Time कौन किसके 3 वाला 2 के 10 time तो Valence कितने हो गया 2 याद इखनी आदे ऐसे कुछ सुनियाते न भी या ठीक Down the group Ionization energy घटी है इधर जाने पर बढ़ती है Exception Second day Third day Fifth day Sixth day Second day की ज़्यादा Third day से Reason Full Failed Electronic Configation Fifth day की ज़्यादा Sixth day से Reason Half Failed Electronic Configation याद रहेगा आगे बढ़े Electron Affinity मिला Electron Affinity Indo या Exo Generally Exo लेकिन अगर Negative में Electron Add किया गया तो Indo याद इखनी याद है नीचे जाने पे Generally Not always Generally नीचे जाने पे Electron Affinity घटेगा इधर जाने पे बढ़ेगा Generally इधर जाने के exception Four थे Fifth day Sixth day Seven थे Right ना Four थे Fifth day Sixth day Seven थे First or Second Element के बीच में Carbon Silicon में ज़्यादा किसकी Nitrogen Phosphorus Oxygen Sulfur Fluorine Chlorine Reason धक्का मुक्की धक्का मुक्की बोलो या Electron Density बोलो इसी को हम लोग अंग्रेजी में क्या बोलते है Electron Density कम जगे में ज़्यादा Electron का होना Electron Density का ज़्यादा होना अग्ला Electron का आना इन इलेक्ट्रों का Repulsion करना तो इसी वज़े से पहले वाले की कम और दूसरे वाले की ज़्यादा मांकी common trend फालो करेगा 6 एको छोड़के नीचे जाने पे Electron Density लगातार घटेगी इधर जाने पे लगातार बढ़ेगी exception है Half-filled और Full-filled की Electron Density Zero Electron Density क्या है Overall Force of Attraction या एक Electron एक Electron एक Electron एकरने पे Electron Density क्या है Overall Force of Attraction Between the Lone Pair of Electron Shared Pair Electron That is known as the Electro Negativity Down the Group घटेगी इधर जाएंगे बढ़ेगी Zero होगी Inult Gases की Screening Effect Shielding Effect इधर जाने पे बढ़ेगा इधर जाने पे Constant रहेगा याद रहेगी इतनी बात Heading डालिएगा Amphoteric Metal ये periodic properties नहीं कुछ metal है जो Amphoteric होते हैं वो याद करवा रहे है Heading डालिए Some Amphoteric Metal In periodic table Amphoteric Metal In periodic table A.B.C.D. आती Very good So, what's the first thing? A So, A L पहले लिख लिए उसके बाद लिख लिए As Amphoteric Metal Most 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 Important P Block में काम पढ़ेगा S Block में काम पढ़ेगा Hydrogen In this Compound में काम पढ़ेगा बहुत ज़दा काम पढ़ेगा तो याद करवा दे रहे ज़दा सुनना A.B.C.D.A. से स्टार्ट होती तो A से याद करना सुरू कर रहे है तो A वाले दो एक लिखना नहीं पेन को नीचे रख दो A.L.A.S A सबसे स्टार्ट किससे करेंगे? A से A वाले दो A.L. और A.S A वाले तो यादी रहेंगे यार तो उनको याद क्या करना है? हटा दू यह तो यादी रहे गा यार A. A.B.C.D.A. से स्टार्ट हो A.L. और A.S A.L. और A.S Aluminium और आर्सनिक Aluminium और आर्सनिक याद रहेगा? A के बाद क्या याएगा? B. Very good आ गया A के बाद B बोरॉन फिर उसके बाद थोड़ा और B.E. Beryllium पर न को नीच रख? पर नीच रख? पर नीच रख? लिखना एक नहीं, लिखना नहीं, लिखना नहीं, लिखना नहीं वही पहले A.I.A. के बाद क्या याएगा? B. A.L. A.S. B. B.E. फिर S.B. हमें ये तुम्हारी वाली A.B.C.D. नहीं है C कहा गया, बकलोल जो याद करना है, चुपचाब याद कर, सीक आगया हम याद्यान देना A.L. और उसके बाद A.S. B. B. E. S.B. P. B. A.L. A.S. B. E. B. E. P. B. उसके बाद S.B. अब ठीक है भी या, आत्मे की जिंदगी में दो भी आया आत्मे की जिंदगी परबाद याँ, तो चार-चार भी आगए समझें, नहीं, समझ जाओगे बाद समझो B. E. B. B. E. P. B. S.B. चार-चार भी आगए अब दो भी आने भी जिंदगी परबाद हो जाती है बाद समझो तो अलमीनियम, आर्सेनिक ये तो यादी रहेगा यार उसके बाद क्या आ गया? B. B. के बाद B. E. के बाद P. B. के बाद S.B. याद होगे चार-ओ, वो तो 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 पहले से आत थे यार A. L. A. S. A. L. A. S. अभी सुनूँगा, तोड़ूँगा ठंग से, यहाँ पर लिखना A. L. A. S. B. B. E. P. B. S. B. याद होगे? A. L. A. S. दो A वाले अलग B. B. E. P. B. S. B. S. B. S. B. तक याद कितने होगे? 1, 2, 3, 4, 5, 6. S. खतम तो S. सुरू S. I. उसके बाद S. N. और सबसे आखरी में A. B. C. T. में क्या आता है? Very good. तो आखरी में आ जाएगा Z. N. A. L. A. S. B. B. E. P. B. S. B. S. B. S. I. S. N. Z. N. गिनो 9 होगे? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. पूरी प्रियोडिक टेबल में यह 9 एमफोटेरिक मेटल होते हैं. कंफ्यूज मत होना, क्योंकि एमफोटेरिक कंपाउंड अलग है, एमफोटेरिक मेटल अलग है. बहुत सारे हाइड्रोकसाइड ऐसे मिलेंगे आगे चलके, जिनका मेटल इन में नहीं होगा, उसके बावजूद भी वो एमफोटेरिक होंगे. वो कंपाउंड की बात है, हम उनकी बात ही नहीं कर रहे हैं. पूरी प्रियोडिक टेवल में कौन-कौन से मिटल एमफोटेरिक होते हैं, टोटल मिटल कितने हैं, नौ. एल, एस, बी, बी, पी, बी, एस, बी, एस, आई, एस, एन, जेडन, एस, आई, एस, एन, जेडन, पहले कौन? एमफोटेरिक मेटल वो जो एसिड से भी रियेक करे और बेस से भी रियेक करे एमफोटेरिक वो जो एसिड से भी रियेक करे और बेस से भी. अब इसमें घुमा के कोश्चन एक पुछा, नीट में, इन चारों में से ऐसा कौन सा मेटल है, जो HCl और NaOS दोनों से रियक करेगा, जो HCl और NaOS दोनों से रियक करेगा, या एक बर और कोश्चन पुछा नीट में, जो H2SO4 और KWS दोनों में डिजॉल्व होगा, कहने का मतलब इसा कौन सा मेटल, फिर घुमा के पुछा, इसा कौन सा मेटल है, जो HNO3 और Magnesium Hydroxide दोनों में डिजॉल्व नहीं होगा, मतलब कौन एमफोटेरिक नहीं है, क्या बात समाच पा रहे हो मेरी, एमफोटेरिक वो जो Acid और Base दोनों से रियक करे, तो हमने बोला रहे हैं इन य जिंक है, all of these है, आंसर क्या, जिंक, आंसर क्या, जिंक, क्योंकि जिंक उन नौ लोगों में आता है, ये नौ लोग पूरी केमिस्ट्री में है, जो Acid और Base दोनों से रियक करते हैं, इनके अलावा जस्वा को यास तक पैदा नहीं हुआ, जो Amphoteric Metal हो, अकेला, compound Amphoteric हो सकता है, लेकिन मेटल पूरी केमिस्ट्री में ये नौ होते है, जो Amphoteric in nature होते है, चलो, सारे बोल तो, उधर मत देखना, मेरी आखों में देखना, बस A, L, A, S, B, B, G, S, S, Y, S, N, G, तो वेरी गुड याद हो गया, बेरी गुड फैस्बे गता हो, वेरी गूड अब इन्ही मेटल को बता है, हम नग सैरी से आद करते हैं, संजो, नहीं हम कोई सैरी नहीं, याद करवाया जाता है, संजो, हम सैरी से आपको कभी भी कोई मेटल नहीं याद करवाएंगे उसका रीजन है सायरी पचा पहले सायरी याद करो फिर उसकी कनेक्टिविटी याद करो बास समझना पहले सायरी आद करी फिर उसकी मेटल से कनेक्टिविटी आद करी कि इसका मतलब यहां पर बस है लेकिन तुम्हें यह पढ़ना नहीं ह Sairi में वो World है लेकिन उसको वहां पर Connect नहीं करना है पहले Sairi याद करी, उसकी Connectivity Metal से याद करी फिर metal की Connectivity Sairi से याद करी दो मेने बार Sairi याद रही उसकीप वह जा आध रही उसमें खो गया और Metal भूल गया ओपे बहाई कोई Sairi Wireless में इचने याद करो własना इसको खाली ऐसे याद करेंगे कम मेहनत पढ़ लई है ज्यादा मेहनत करने कोई फैदा नहीं है और ऐसी चीज है कि हम लोग भौनाओं में खो जाते हैं पांचे साल पुरानी वाते याद आ जाती है तो साहरी से कभी भी कोई भी मेटल याद मत करना ठीक है हम लोग के पास M4 अध मेटल कितने है नह पहला एल एस बी इपीबी स्पी एस अई अशन जेडन, M4 टरीक वो जो एसिड़ और बेस दोनों से रिय करें लिए पॉइंट नमर हम एमफोटरीक मेटल वो होते हैं एमफोटरीक मेटल वो होते हैं जो एसिड और बेस एमफो टेरिक मेटल वो होते हैं एमफो टेरिक मेटल वो होते हैं जो एसिड और बेस से जो एसिड और बेस दोनों से रिएक करते एमफोटरिक मिटल वो होते हैं जो एसिड और बेस दोनों से रियेक्ट करते हैं पूरी केमिस्ट्री में आगे लिए हो पूरी केमिस्ट्री में नो एमफोटरिक मिटल है पूरी केमिस्ट्री में नो एमफोटरिक मिटल है नोट कर डालो भी है नोट कर लिया भी है खटाई इसको चल बे हाँ भी हाँ ध्यान देने जरा अभी हम आपको एक पॉइंट लिखवाएंगे कि इलेक्ट्रो निगेटिविटी लिखना लिखना नहीं अभी इलेक्ट्रो निगेटिविटी जितनी ज़्यादा एसिडिक करेक्टर उतना ज़्यादा तो कुछ लोग नाराज हो जाएंगे बुलेंगे आपने एक जगे लिखवाए था कि इलेक्ट्रो निगेटिविटी जितनी कम बेसिक करेक्टर उतना ज़्यादा लिखवाए था तो बात वही है तो वही है इलेक्ट्रो निगेटिविटी जितनी ज़्यादा एसिडिक करेक्टर उतना ज़्यादा वही बोलने है जो वहां लिखवाया वही यहां लिखवाया उल्टा नहीं होगा ठीक है वहाँ पे लिखोया कहा पे लिखोया करना reaction mechanism में nucleophilic character में य्याद है जब ऑक्सिडेशन नंबर हो जाएगी सेम सेंट्रल मिटल सेम है सेंट्रल एटम सेम है ऑक्सिडेशन नंबर वैरियेबल है तो ऑक्सिडेशन नंबर जितनी जादा acidic character भी उतना ज़्यादा समझे नहीं चलो देखना सुरू करते है अपने पास NO2 है अपने पास N2O है अपने पास N2O5 है अपने पास N2O3 है और कौन चलो NO भी ले लेते हैं NO2 लिया हाँ ले लिया ठीक है वह याँ NO2 में nitrogen की oxidation number plus 4 निकालना सिखा चुके हैं आपको चैप्टर पढ़ा चुके हैं आपको oxidation state plus 1 oxidation state plus 5 oxidation number plus 3 oxidation number plus 2 oxidation number जितनी जादा acidic character भी उतना जादा तो यहाँ पे सबसे जादा acidic कौन हुआ N2O5 उससे कम NO2 उसके बाद सबसे कम तो यहाँ पे अगर हम बढ़ता हुआ करम लिखेंगे तो N2O से जादा NO से जादा N2O3 से जादा NO2 से जादा N2O5 अभी लेखना इसाब अभी याद करना अभी हमने आयनिक एकली बिरियम में आयनिक एकली बिरियम में conjugate acid base concept पढ़ाया था याद है वहाँ पे हमने आपको पताया था कि जितना strong base होगा उतना weak conjugate acid होगा जितना strong acid होगा उतना weak conjugate base होगा यादे कि नहीं यादे भी है तो यह HCLO लिखा यह SCLO 2 लिखा यह SCLO 3 लिखा यह SCLO 4 लिखा SCLO 4 में CL की state आएगी plus 7 निकाल के देख ले न यहाँ पे आएगी plus 5 यहाँ पे आएगी plus 3 यहाँ पे आएगी plus 1 oxidation number जितनी ज्यादा acidic character उतना ज्यादा तो सबसे acidic कौन हो गया SCLO 4 सबसे weak acid कौन हो गया SCLO अब सुनना question याद करना एक बार H plus सबका हटा दो सबका H plus हटा दो CLO minus CLO 2 minus CLO 3 minus CLO 4 minus सबसे अच्छा base कौन होगा very good क्योंकि सबसे weak acid था तो conjugate base सबसे strong यादे की नहीं यादे भी या तो यहाँ पे acidic character का order हो गया यह चलो एक example और देख लेते P2O3 P2O5 जादा acidic कौन P2O5 क्योंकि state कितनी plus 5 यहाँ पे plus 3 तो heading डालिएगा some point for the some point for the acidic nature some point for the acidic nature point number one if oxidation number if oxidation number increases if oxidation number increases then acidic character also increases then acidic character also increases if oxidation number same if oxidation number same then if oxidation number same then central atom ki electronegativity jitni jyada then central atom ki electronegativity jitni jyada hogi central atom ki electronegativity jitni jyada hogi acidic character bhi utna jyada hoga central atom ki electronegativity jitni jyada hogi acidic character bhi utna jyada hoga क्या क्या ये लिखने के पहले ये लिखा है अगर oxidation number same हो जाएगी तो लिखा है न ये ठीक बाद अब ये सारे example note करो याद मत करना खाली note कर लो याद मत करना point डिमाग में रखना oxidation number जितनी जादा acidic character उतना जादा that's all वो किसी का भी निकाल लोगे note कर लिए भी हा खटाया इसको अब देख लू P2O5 N2O5 state plus 5 state plus 5 state same क्या electronegativity ज्यादा किसकी N की कम किसकी P की तो acidic character ज्यादा किसका हो गया N2O5 का point number example लिख लो हैंग नालिए metallic character metallic character next हैंग नालिए metallic character yeah metal हाँ बोलो पहला criteria पहला criteria electronegativity नहीं पहला criteria oxidation number जब oxidation number same हो जाएगी तब बात करेंगे electronegativity की जैसे हम लोग से पूछे यार कि हम लोग के पास एक compound है दो compound छोड़के एक compound है SCLO3 ठीक फिर सबना दो compound छोड़के वो तो अपने आप दिमाग लगा लोगे एक compound है SCLO3 एक compound है HBRO4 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 में BR की state plus 7 SCLO3 में CL की plus 5 जादा होना चाहिए HBRO4 को लेकिन इतना तो पता ही है कि strong acid तो strong होगा और पूरी chemistry में strong कितने 7 क्या उन साथों में आता है हाँ आता है SCLO3 आता है यक नहीं आता है तो इसका acidic character तो उससे ज़्यादा हो गई होगा तो उन साथों को दिमाग से हटा के चलोगे तो यह point apply होते चले जाएंगे वो साथ acid जो strong है strong है तो obvious सी बात है उन साथों का acidic character दुनिया में किसी से भी ज़्यादा है वहाँ कोई बात apply होने वाली नहीं है कि क्या oxidation number क्या electro negativity क्या 3 और क्या 13 बात समच में आगी उन साथों का acidic character दुनिया में सबसे ज़्यादा है बात clear होगी भी या अचा उन साथों में भी वोलो कि सबसे खतरनाक कौन तो SCLO4 सबसे खतरनाक होता है उनका भी order लिखवाएंगे लेकिन अभी नहीं hydrogen and its compound में अभी स्टार्ट आज ही स्टार्ट कर देंगे हाँ heading Academy on your metallic character बहुत में metallic character क्या होता है हुम इतना बता हो दुनिया में क्या कोई metal है जिसपे आपने tämä – charge देखा है जिसपे डिल मनियूफ that मैंने चार्ज होता है कोई भी metal जिसपे का नीगेटिव चार्ज होता है पैदा ही नहीं हो तो सोच कहां से रहो बे मेटल का मतलब ही होता है चार्ज कैसा पॉजिटिव किसी पे पॉजिटिव चार्ज आने का मतलब है इलेक्ट्रॉन का जाना या आना जब इलेक्ट्रॉन जाएगा तभी तो पॉजिटिव चार्ज आएगा तो जितनी आसानी से electron निकलेगा, उतनी आसानी से positive charge आएगा, जितनी आसानी से positive charge आएगा, उतना ही अच्छा metallic character होगा, तो पहली बात तो metal का मतलब है, loss the electron, electron का loss होना, एक electron, दो electron, तिन electron, वहाँ criteria था, कहाँ पे, ionization energy, वह भी तो electron loss होना tendency था, लेकिन वहाँ criteria था, एक ही electron loss होना चाहिए, यहाँ पे criteria नहीं है, एक loss हो, दो loss हो, तीन loss हो, electron loss होना चाहिए, metallic character का मतलब है, electron lossing tendency is known as the metallic character, electron के loss करने की tendency को हम लोग क्या बोलते, metallic character, जितनी आसानी से electron loss होगा, उतना ही अच्छा metallic character होगा, नीचे जाने पे, atomic radius बढ़ती जाती है, तो electron और nucleus के बीच का attraction कम होता जाता है, electron आसानी से निकल जाएगा, positive charge आसानी से आ जाएगा, metallic character बढ़ता जाएगा, तो इधर जाने पे metallic character बढ़ता है, इधर जाने पे metallic character घटता है, बात clear हो गई, लिखना सुरू करो, Electron Lossing Tendency, Electron Lossing Tendency, Electron Lossing Tendency, Electron Lossing Tendency is known as the, Electron Lossing Tendency is known as the, Metallic Character, Electron Lossing Tendency is known as the, Metallic Character, जितनी आसानी से इलेक्ट्रोन लॉस होगा आगे लिखो जितनी आसानी से इलेक्ट्रोन लॉस होगा जितनी आसानी से इलेक्ट्रोन लॉस होगा जितनी आसानी से electron loss होगा उतना अच्छा metallic character होगा उतना अच्छा metallic character होगा अच्छा bracket में ज्यादा लिख लेना अच्छा का मतलब अच्छा ही समझो bracket में लिख लिखा भी या अब next 9 से लिखो moving down the group moving down the group moving down the group metallic character लगातार बढ़ेगा moving down the group metallic character लगातार बढ़ेगा and moving left to right decreases heading डालो non metallic character heading डालो non metallic character अगली periodic property non metallic character बस इतना लिख लो metallic character का उल्टा और कुछ ने लिखना इसमें खाले इतना लिख लो metallic character का उल्टा वो electron lossing tendency थी ये electron gain tendency electron affinity की तरह affinity में criteria था एक electron add करना है यहाँ पर कोई criteria नहीं एक, दो, तीन, चार्ज जितने electron भी add करो ठीक है नीचे जाने पर metallic character लगातार बढ़ता है metallic character तो non metallic character लगातार घटेगा इधर जाने पर बढ़ेगा लेक लिए भी या ठीक बात NCRT नहीं का लो hydrogen and its compound हाँ अभी क्यों बताएंगे यार ये batch कौन सा चल ला है भाई वाले की बाद भाई में करेंगे यार हाँ यार यार दिला देना लेकिन ठीक है तो पहर में NCRT हैना सब के पास घूसा मारेंगे भी पूरे batch में announce किया था हमने किस seat में एक BNCRT ने seat में इधर है तुमाँ पास है ना इधर है इधर है इधर है इधर पीछे है एक है इधर कितनी है दो है एक इधर दे दू एक इधर पास करा दू नहीं चोरी नहीं होगी परसान नहीं इधर है दूबे इधर है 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 कि नहीं पे अगली तुम ज़े लिया ना आज बगल से काम चला लो ठीक है सुनूंगा नेक्स्टन पे ध्यान लखना इधर है एक दू एक है ने नी ये कोड़ा ये कोड़ा है है वो कुड़ा है हाँ बिटर मज बिटर हाँ बस ठीक हाँ अभी या सुन दे जाना हाइड्रोजन पस एंसे लड़ी भी हाँ पर रखना पहले एंसे लड़ी की सारी बाते याद करेंगे फिर दिखा देंगे कहां पर क्या लिखा हुआ है बस अभी यह अपने पास रखो अभी सुन दे यह हाइड्रोजन एंड इट्स कंपाउड कुछ बाते सुन जरा हाइड्रोजन इट्स कंपाउड की हाइड्रोजन की बड़ी अलग चानी है है कि हम लोग ने क्या चैप्टर आज तक देखा लिठीस कंपाउड sodium and its compound किसी एक एटम पे कोई एक chapter बनाओ पूरा का पूरा नहीं आज तक नहीं देखा यार अकेला एटम है जिस पे पूरा का पूरा chapter बनाए हाइड्रोजन and its compound reason इसकी position periodic table में fix नहीं है कभी कभी 1st A की तरह कभी कभी 7th A की तरह behave करता है अजब 1st A की बात करें तो 1st A में अपन के पास होता है L I N A K R B C S F R भी होता है लेकिन लेते नहीं है 7th A में होता है F C L B R I इन पे चार्ज कैसा होता है राइट इन पे चार्ज कैसा होता है प्लस इनकी atomicity कितनी होती है 2 CL को आपने क्या देखा होगा CL2, BR2, I2, F2 देखें ना भी है क्या अजटक आपने देखा NA2 नहीं होता है अकेला एक्सिस करता है NA2 देखा नहीं बहले बना दे लेकिन होता नहीं है तो एक question पूछा था NEET में की यार H2 question सुनना असान सा question conception बहतरीन question था था बहुत चोटा सा question की H2 2 बिलॉंग फ्रॉंदा फर्स्टे सेवें थे बोट नन अब सुनना हम लोग ने क्या पढ़ा है की है आप पूछा कितने हिसाब से की हाइड्रोजन बिलॉंग फ्रॉंदा और हाइड्रोजन को ह य डि र अज फर्रॉंदी नहीं नन दिमाग पे तुरंट आता है बोत बात समझना क्योंकि हमने पढ़ा है यार हाइडोजन बिलॉंग टुदा फर्स्टे एस वैल एस सेवें थे लेकिन वहाँ थोड़ा सा घुमाया कि एच टू बिलॉंग अभे आर एच टू मतलब एटॉमी सुटी कितनी हो गई तू और एटॉमी सुटी अगर टू है तो इस समय यह कहां से बिलॉंग कर रहा है सेवें थे से बास समझ में आगी भी या तो कि इनकी टॉमी सुटी तो वन होती है यह तो डायाटॉमिक फॉर्म म क्या मेरी बात सौच पा रहे हो अगर हाइड्रोजन पे प्लस वन चार्ज है अपनी प्रॉपर्टी फरस्टे से मैच कराएगा हाइड्रोजन पे माइनस वन चार्ज है अपनी प्रॉपर्टी सेवें थे से मैच कराएगा और अगर हाइड्रोजन अपनी अटॉमिक फॉर्म चाल टाइप के molecular hydrogen, occulted hydrogen, nascent hydrogen, atomic hydrogen, पूरी chemistry में सबसे ज़्यादा reactive hydrogen होता है, atomic, सबसे ज़्यादा reactive को होता है, atomic, उसके बाद nascent, उसके बाद सबसे कम reactive molecular hydrogen, फिर सुनना, सबसे reactive कौन, atomic, उससे कम reactive nascent, उससे कम reactive, occulted, सबसे कम reactive molecular, एक तुमने बहुत दस साल, पंदो साल पुना है, अगर मोवी देखी हो, तो उसमें बोलता था, मोना, आगे पता नहीं क्या बोलता था, ठीक, M-O-N-A, वो अज़े देवगन के एक पिताजी थे, उनके, जो विलन बनते थे, याद है, पुराने विलन बनते थे, अभी याद नहीं, एक पिच्छर देखी तुमने, जिसमें, आमिर खान का डबल लोल बहुत कमेड़ी आमिर खान और सल्मान खान, बहुत परानी मोवी है, अंदाज अपना अपना, उसमें जो विलन बना हुआ है, विलन का असिस्टेंट दो बने हुए, उसमें जो एक असिस्टेंट है, ठीक है, वो ये वर्ल्ड बोला करता है, हमें नहीं पता, लोग ऐसा बताते है, हमने दे दूसरे दोस के लिए करी, उसमें दाउनलोड कर तो कर दी हमने, बहुत बहुत बहुतरीन वेब स्रीज है, क्रेक डाउन, क्रेक डाउन, बहुतरीन, भाई हमने देखी, मज़ा आ गया, आज उसका दूसरा पार्ट, मतलब हमें पताया किसीने हम देखती ही नहीं, आस्ता सं O N A, M O N A, मोना, Molecular, Oculated, Nascent, Atomic, सबसे Reactive, Atomic, Nascent, Oculated, Molecular, Most Important बात है, इनकी Reactivity, Order Reactivity कहीं पूचेगा और कुछ नहीं पूचेगा, सबसे Reactive पहन होता है, Atomic, Atomic के बाद, Nascent के बाद, Oculated के बाद, Molecular, सबसे कम Reactive कौन, Molecular, उसके बाद, Oculated, उसके बाद, Nascent, उसके बाद, Atomic, राइट ना, अब ये, Molecular Hydrogen है क्या, Oculated क्या है, सबसमझ लेना जड़ा, ये क्या है, Molecular Hydrogen, Molecular के फॉर्म में न, H2 के फॉर्म में तो क्या है, Molecular Hydrogen, अब बात आई, Atomic, तो इसको 20 से तोड़ दो, और, ये Molecular है, इसको 20 से तोड़ दिया, और बना दिया, Atom, तो बन गया, Atomic Hydrogen, Molecular Hydrogen से क्या बन गया, Atomic Hydrogen, बाओ, ये दो, की होता, की Molecular Hydrogen से, Atomic Hydrogen बनाने के लिए, Temperature of Pressure की Condition, Lee Chetelius Principle, याद करो, फटक्स बढ़ा लो, High Temperature, High Pressure, Load Temperature, Low Pressure, Load Temperature, High Pressure, High Pressure, Load Temperature, क्या Condition रखे, की Molecular से, Nascent ज्यादा से ज्यादा बने, बोलो मेरे भाई, अरे गलस से लो, कुछ भी बोलो यार, कोई फराक नहीं पड़ता, यहाँ कोई एक्जाम नहीं हो रहा, हाई, बोलो, बोलो भाई, बोलो बटा, बोलो, रियक्षन इंडो या एक्जो, इंडो में जाना कहां है, फॉर्वर्ड, टमप्रेचर बढ़ाएंगे, यादेगी नहीं यादे, तो टमप्रेचर हो गया, हाई, टमप्रेचर हो गया, हाई, प्रेचर बढ़ाएंगे, के reaction वहाँ जाएगी जहां के mole कम तो घटाएंगे तो वहाँ जहां के mole जदा ज्यादा मोल के side पे जाना है pressure क्या करना पड़ेगा कम तो high temperature low pressure बताया था हमने आपको high temperature low pressure तो यह molecular से molecular से atomic hydrogen बनाने के लिए molecular से atomic hydrogen बनाने के लिए temperature high pressure low अब बात आई कि यार यह nascent हाइड्रोजन क्या होता है दिमाग में बक्वास लिखी कि यार जो हाइड्रोजन ऐसे लिखा हो वो नेसेंट बही आया है ऐसा नहीं है नेसेंट हाइड्रोजन का मतलब होता है कि बताओगी हाइग और को बताएगा है एजिरो का मतलब क्या है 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 और को दाए सिंगल है दिटा यह भी है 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 और को दाएगा हुआ हुआ एक बेभी पैदा हुआ सुबह दस बच के 10 एक सेकेंड पे तो एक सेकेंड था था तुम भी कैतर नागोटा जितने सी ने लगते अधर एक सेकेंड तक वो ने सेंट था दूसरे सेकेंड वो ने सेंट नहीं रहा मेरी बात समझना ऐसा हाइंड रोजन जो दुनिया में जब यह सन ठाशन हाएई और भर यह आγकलो nascent बनता है फिर nascent अपने आपको बदल लेता है molecular में मतलब जब आप reaction कराते हो zinc की H2SO4 से आप reaction कराते हो zinc की H2SO4 से तो आप reaction देखते हो ZNSO4 plus book में H2 लिखा देखते हो लेकिन H2 पहले नहीं बनता है पहले बनता है nascent hydrogen फिर वो convert होता है H2 में nascent hydrogen का मतलब जो just अभी अभी पैदा हुआ हो newly born hydrogen is known as the nascent hydrogen इतनी बात clear भी या तो कुछ point NCRT में ही लिखवाएंगे कहां कहां लिखने हैं चलो देखते हां थे pencil से लिखना ठीके जिसके पास है वो लिखे जिसके पास नहीं हो पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन इन प्रियोडिक टेबल मिल या ठीक है पैनाग्राफ वन कुछ भी अंडरलाइन मत करना सुनना जहां पे अंडरलाइन कराना होगा वह हम बता देंगे हाइड्रोजन फॉस्ट इलिमेंट इन अप्रियोडिक टेबल हाइड्रोजन फॉस्ट इन प्रियोडिक टेबल हैज बीन आ सबजेक्टिर आफ दिसकसों इन पास्ट इस यू नो बाइदा नो बाइदा नो देट इलिमेंट इन प्रियोडिक टेबल NS1 of alkali metal, underline मारो, NS1 और alkali metal पे, underline मारो, NS1 of alkali metal, बस इतने पे, बस आगे छोड़ दो, आगे पढ़ो, which belong of first group of the periodic table, on the other hand, halogen with the NS2-NP5 electronic configuration, underline मारो, halogen पे, electronic configuration पे, underline मारो, NS2-NP5, बस आगे सुनना, underline मारना भी, belong to the 17th group of periodic table, it is sought by one electron, to the corresponding of noble gas configuration, helium, कुछ भी underline मत मारना, therefore has assembled to the alkali metal, which lost the one electron, uni positive, as well as halogen, which gain, हाँ, यहाँ से, अभी अपने आपको बताया है न, सुनना, अगर H+, होगा, uni positive, मतलब एक positive charge होगा, तो क्या होगा, first A, और uni negative, मतलब एक negative होगा, 7th A, वही line लिखी हुई है, underline मारी है, कहां से, कहां तक, सुनना, which lost one electron, यहाँ से, which lost one electron, to form the uni positive, ion, as well as, with halogen, which gain one electron, to form uni negative, ion, like alkali metals, hydrogen form oxide, like alk, यहाँ तक, underline मारो, पुरा, like alkali metal, hydrogen form, oxide, halide, sulfide, यहाँ तक, underline मारो, unlike, unlike alkali metal, it has very high ionization energy, हाँ, बिल्कुल, यहाँ तक अगर लिए, it has very high ionization energy, enthalpy, and does not possess metallic character, and does not possess metallic character, under normal condition, बस, आगे कुछ नहीं, आगे छोड़ तो पूरी कहानी, आगे के पूरा paragraph, किसी काम का नहीं है, बिल्कुल भी पढ़ने की जरूरत, नहीं है, अब यह जो उपर, जगे छूटी यहाँ पर, जो जगे यहाँ छूटी है, जो जगे यहाँ छूटी है, यहाँ पर लिखेंगे, चारो हाइडोजन के बारे में, heading लालो, types of hydrogen, यहाँ पर लिखना, यहाँ पर, चोटा पेंसिल से लिखो, types of hydrogen, यहाँ से लिखना सुब करलो, types of hydrogen, फर्स्ट लिखो, फर्स्ट लिखो, Molecular Hydrogen Molecular Hydrogen Bracket में लिखो H2 Molecular Hydrogen Bracket में लिखो H2 Molecular Hydrogen Bracket में लिखो H2 Second लिखो Occulated Hydrogen Second लिखो Occulated Hydrogen Oculated Hydrogen सुनना उसके बाद दिखना ऐसा Hydrogen जो Metal Surface पे Absorb हो जाए उसको बोलते हैं Oculated Hydrogen वो Hydrogen जो Metal Surface पे Absorb हो जाए उसको क्या बोलेंगे Oculated Hydrogen एक लाइन में लिखे ऐसा Hydrogen जो Metal Surface पे ऐसा Hydrogen जो Metal Surface पे Absorb हो जाए ऐसा Hydrogen जो Metal Surface पे Absorb हो जाए उसको बोलते हैं Oculated Hydrogen तीसरा लिखे Nescent Hydrogen तीसरा लिखे Nescent Hydrogen एक लाइन लिखो Nearly Born Hydrogen Nescent Hydrogen तीसरा एक लाइन Nearly Born Hydrogen is known as the Nescent Hydrogen चौथा और अखरी Atomic Hydrogen चौथा और आखरी Atomic Hydrogen ऐसा Hydrogen जो Molecular Hydrogen से बनाया जाए ऐसा Hydrogen जो Molecular Hydrogen से बनाया जाए At the high temperature At the high temperature and low pressure At the high temperature and low pressure At the high temperature and low pressure सब्सक्राइब है is known as the atomic hydrogen is known as the atomic hydrogen बना इस को अठाद कि से भी यह हो गा भी है hydrogen and its compound से छे सालों से एक भी कोस्चन नहीं आया है था Clifford remember policymakers and her chosen question में आया था Clark method से क्या होता है दूद कि hardness सबने के लिए तो जितना NCAT को मेरी बास समझना औरगेनिक में conceptual बन सकते हैं physical में conceptual बन सकते हैं तुम भोलोगि यार औरगेनिक NCATs था नहीं पड़ाई अपे औरगेनिक में concept बहुत अच्छे बन सकते हैं इतना इपने लिखा एक नहीं पोछा जाएगा क्यों कि वहां concept बन सकते हैं inorganic में जो लिखा है वो fact है वो याद करना है सीधे पूछा जाएगा कौन सा कौन सा inorganic periodic properties chemical bonding coordination नहीं बाकी S-block hydrogen P-block D-block तो यह जितना NCRT में लिखा है उतना ही रटना इसकी comprehensive book देखने की कोशिस मत करना कि अगर तुने प्रदीब देखी दिनेश देखी कोई और बुक देखी उसमें बहुत ज़्यादा तुम्हें लगेगा यार इसमें तो इतना ज़्यादा है हमें सिर्फ NCRT जितना लिखा है उतना ही आएग उठा के question लगा लेना नेट के एक भी question NCRT के बाहर नहीं जाएगा organic physical में concept घुमा सकता है यहां पे घुमा नहीं सकता है सीधा लिखा है सीधा रटना है सीधा आना है किसा आप एंफोड्रेक मेटल कौन है पता ऐसा भी होते हैं तो हैं ठीक है हाईडों को ऐसी प्रप्रे कर सबसे कम रीक्टिव कौन होगा हाईडों के तीन आइसोटोप 1H1 1H2 1H3 इसको बोलते हैं प्रोटियम इसको बोलते हैं डिटीरियम इसको बोलते हैं ट्राइटियम आइसोटोप वो लोग होते हैं जिनके एटॉमिक नंबर सेम हो और एटॉमिक मास डिफरेंट हो आईसोटोप वो होते हैं जिनके एटॉमिक नंबर सेम हो इसको बोलते हैं आईसोटोप हाईडोजन के कितने आइसोटोप? तो तीन प्रोटियम डिटीरियम ट्राइटियम लिखने की जरूरत नहीं एंसी आल्टी में लिखा हुआ है इसी पर नीचे देखो देखो पहला एक चाल्ट बनी हुए चाल्ट डिरेक चाल्ट प्याना जहां पर हैडिंग है आइसोटोब आइड्रोजन मिला हाइड्रोजन ड सिर्फ तीन होते हैं वन एच वन एच टू वन एच थ्री बांकि कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है पन्ना पल्टो और हैडिंग है प्रेप्रेशन ओफ हाइड्रोजन मोस्ट इंपोर्टेंट प्रेप्रेशन ओफ हाइड्रोजन सुनना भया अब एंसी आल्टी को बवरी के मेस्सी में अभियनने आपको याद कराया एंफोट sopr міचल कितने नौ अルク competence ऊग्ज protective metal कितने नो दूनिया का कोई भी doesn't remove material हम आपको एक साथ ऐसथ और नौ हम नो को एक रियक्शन बनी से पॉइंट टेक बता रहे हैं और रियक्शन आपको याद करवा रहे हैं 25-30 रियक्शन एक साथ ठीक है पॉइंट टेक बताएंगे जुगार बताएंगे क्या है सुनने न कर दुनिया का कोई भी एंफो इरिक मेटल किसी भी स्ट्रॉंग बेस से रियक्शन आएगा तो हाइड्रोजन गैस बनाएगा इस्ट्रोंग बेस को वह फॉस्ट से केंड़ेंगे हाइड्रोक्साइड भहिया फिस्ट थी कहा हाइड्रोक्साइड ल ईन ए नक आर बी और सीयस आप सुनू, नौ रियक्शन ये देगा, नौ एमफोटरिक मेटल है न, नौ ये देगा, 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 तो नौ पना, पैतालिस, और पैतालिस और पैतालिस, नब्बे 90 reaction एक साथ याद करा रहे हैं एक point पे सुन ले नजर ध्यान से दुनिया का कोई भी strong base किसी भी amphoteric metal से react करेगा hydrogen gas बनाएगा और अपना eliminate बनाएगा जैसे zinc है तो zinc बनाएगा sodium zincate sodium aluminate, potassium aluminate potassium stenate, अपना क्या बनाएगा eliminate, main बात किसका बना है हम लोग क्या पढ़ रहे है preparation of hydrogen, hydrogen gas का बना दुनिया का कोई भी amphoteric metal किसी भी hydroxide strong base से react करेगा तो क्या बनेगी hydrogen gas NCRT में एक reaction दी है हम वहीं पे NCRT में ही ये trick, ये जुगार लिखवा रहे है तो 80-90 reaction एक साथ याद हो जाएंगी कि कोई भी amphoteric metal किसी भी strong base से react करेगा क्या निकलेगी hydrogen gas तो भी या, जहाँ पे लिखा है न जहाँ पे लिखा है preparation of hydrogen, उसमें जहाँ लिखा है second method, second method मिला कि नहीं मिला, zinc और नवेच वाला मिला, अबे second लिखा हुआ है ZN और नवेच मिला, ठीक बात उसी के नीचे लिखो जहाँ पे zinc लिखा है वहाँ पे लिखो zinc के नीचे any amphoteric metal any any amphoteric metal plus strong base hydrogen gas any amphoteric metal any amphoteric metal plus strong base क्या बनेगी hydrogen gas plus elementate plus elementate elementate लिख लिखा है भी या अब इसी के नीचे zinc वाला example तो लिखा ही हुआ है तो एक example वो जहाँ पे zinc plus नवेच लिखा है न तो इसको example number one कर लो इसका example number one जडन प्लस नवेच वाला example number one example number two example number two देखो SN plus नवेच चलो नवेच नहीं लेते हैं यार उपर वाले में नवेच है न तो यहाँ क्या ले ले के वेच ले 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 तो क्या बनाएगा hydrogen plus na2 की जगे k2 जेडन की जगे SN और क्या O2 वो था sodium zincate यह है potassium istinate यह क्या है potassium istinate क्या बनता है elementate तो भाई या mole 2 लगेगा लगा दो खतम हो गया अलग अलग का है को रियक्षन याद करना no emphoteric metal है वो emphoteric metal दुनिया में किसी भी strong base से रियक्ष करेंगे क्या बनाएगा hydrogen gas और साथ में elementate हमने आपसे question पुछा रही है बताओ इन में से question कैसे पुछेगा in option में से किस option में hydrogen gas नहीं बनेगी in option में से किस option में hydrogen gas नहीं बनेगी option सुनना FeOH का holes FeOH का hole thrice FeOH का hole thrice plus lithium अभी आंसर बोलना नहीं FeOH का hole thrice plus lithium दूसरा दूसरा boron plus boron plus koh boron plus koh तीसरा option beryllium plus csoh beryllium plus csoh चौथा option lead plus magnesium hydroxide अब बताऊं सर पहला वाला बाकी तो कहा बनेगी जब strong base emphoteric metal से मिलेगा तो बनेगी वरना नहीं बनेगी याद रहेगा ना भी या strong base कौन कौन first day second day hydroxide emphoteric metal कितने 9 और सारे के सारे इसके पहले वाले chapter में हमने आपको याद कराए है emphoteric metal यहाँ पे ncrt के उपर भी लिख लो वही 9 यहीं पिलेखो फटा फट जहाँ पे आपने लिखा है उसी के उपर लिख लो emphoteric metal कौन से 9 फिर से लिख लो एक पर यहाँ पे भी ncrt के उपर भी लिख लो emphoteric metal दुबारा फटा फट al asb b e p b s b si s n और z n ठीक है लिख ले अभी हाँ अब बोले यह बताओ इन चारों में से कौन सा प्रोसेस hydrogen को lab में बनाने का है lab में बनाने का बोला z n plus k o h hydrogen तो बनेगी z n plus k o h hydrogen बनेगी दूसरा method zinc plus nao h यहाँ भी बनेगी hydrogen तीसरा z n plus dilute c l यहाँ भी बनेगी अब यह method हो जाएगा lab method भी या lab में अगर आपको बनानी हो इसी के ऊपर laboratory preparation पड़ा हुआ है क्या कैसे बनाते zinc low zinc के छोटे-छोटे पीस या dust low अंग्रेजी में उसको granulated zinc बोलते हैं वो उसमें NCRT में लिखा हुआ है क्यों ऐसा क्यों करते हैं chemical kinetics याद करना rate of reaction directly proportional to surface area याद करना तो जब zinc metallic form में होगा area कम होगा जब उसको पीस में कर लोगे area बढ़ जाएगा rate of reaction बढ़ जाएगी clear तो इस लिए इस वजए से granulated zinc लेते हैं जिससे surface area थोड़ा सा बढ़ जाए zinc को रिएक कराते हैं dilute HCl से किससे dilute HCl से hydrogen अलग ZNCl2 अलग और ये होता है lab method कुछ ऐसा लिखना विखना नहीं NCRT में लिखा होगा है बस देख लेना zinc plus SCl SCl कैसा dilute क्या बनेगा ZNCl2 साथ में hydrogen ये hydrogen का कौन सा method है lab method कौन सा method है lab method जहां पे ये लिखा है उसी के सामने लिखा जहां पे ये zinc लिखा है और जहां पे SCl लिखा है zinc के पास लिखना zinc के पास लिखना any बस अभी ये trick लिखवा पाएंगे समझा नहीं पाएंगे क्योंकि अभी हमने आपको electrochemistry नहीं पढ़ाई है electrochemical series नहीं पढ़ाई है तो लिखवाएंगे समझ सब आजाएगा जब वो पढ़ाएंगे तो लिखेगा any metal इसके नीचे any metal that is present above than hydrogen in E C S plus strong acid plus strong acid दुनिया का कोई भी metal जो हम याद करवाएंगे electrochemical series जो अभी electrochemistry पढ़ाएंगे थोड़ी सी अभी याद करवाएंगे तो अभी का मतलब जब तीसरा method अभी बनाएंगे तो 9 elements रूके याद करवाएंगे वो अभी याद करवाएंगे क्यों वो अभी आपको दिखाते हैं मतलब one fourth अभी याद करवाएंगे बाकि electrochemistry में याद करवाएंगे rule क्या है दुनिया का कोई भी metal जो electrochemical series में hydrogen के ऊपर है वो अगर किसी भी strong acid से react करेगा तो क्या बनाएगा hydrogen gas है तो वो भी याद कर लेंगे भी वो टेंसन मतलो बस इतना लिख लो कोई भी metal any metal that is present in above then hydrogen in ECS वो strong acid से react करेगा क्या बनाएगा hydrogen लेकिन lab method तभी होगा मतलब zinc or scl hydrogen बनेगी no doubt zinc or scl of 4 hydrogen बनेगी zinc scl of 4 hydrogen बनेगी zinc scl of 3 hydrogen बनेगी zinc hi hydrogen बनेगी zinc किसी भी strong acid से react करेगा hydrogen बनेगी no doubt लेकिन lab method तभ होगा जब dilute hcl react करेगा देखो लिखा हो इसके ऊपर it is usually prepared by the reaction of graded zinc with the dilute hydrochloric acid तो lab method अगर बोला जाए तो क्या होना चाहिए dilute hcl और hydrogen बनाना हो तो वो hcl से भी बन सकता है HBR से भी HI से भी SCLO4 से भी किसी भी strong acid से बात clear होगी भी या चलो बोलो बड़ा सबसे reactive hydrogen कौन फटावट बोलो सबसे reactive कौन atomic सबसे reactive कौन गुसा मारेंगे हाँ molecular सबसे कम reactive कौन molecular वो metal जो metal सरसे पर जार ना होता हो वो हाइड्रोजन जो metal सर्फिस पर absorb ना होता हो हाँ बकलोल हाँ तो यह बोलो ना occulated छोड़के बांकी सारे सारे metal पर या जो absorb हो जाएगा वो क्या होगा occulated जो absorb नहीं होगा वो सारे तीनों के तीनों होगे यह बता हो कि ऐसा हाइड्रोजन बता हो जो हाइड्रोजन सबसे कम रियक्टिव होता हो आप मॉलीक्लर सबसे भेंका रियक्टिव एंड इंड दिखने नहीं हो इसलिक पॉर था है नीच जी नहीं दिखना है अउड हो था एक टामिक चलो साथ ओ एंफोटरिक मेटल कोई नहीं पो लेगा हाँ जो बैज भैं M4 तैबर किसा रिये कर जाएं कि हाईडरोजन बना दे यह कैया, वेmphoteric metal किससे रिये करें कि हाईडरोजन गेस बना दे, तुम से बशे हुआ रहा किसे रियें किरे हैे, strong base से उस्य और भीव स्ट्राओंग के Bennett है किसी भी strong base से रियेक करेगा क्या बनाएगा hydrogen gas बोलो lab method में मौहमत लेखना lab method में hydrogen gas कैसे बनाएगे किसको very good zn plus dilute scl क्या बनेगी hydrogen gas प्रिया scl की जगे क्योंकि और ले सकते हाँ लेगन तब lab method नहीं होगा लेगन hydrogen gas बनेगी उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है एक कोशन पूछा था बहुत पहले 18-19-20 साल पहले पूछा था क्योंकि कोशन इससे आते ही कितने है यार 5-6 साल में 10 साल में एक कोशन आता है तो एक कोशन पूछा था यह बताओ इन में से किस method से hydrogen सबसे ज़्यादा pure बना सकते हैं अगर purest form बनाना है हाइड्रोजन का तो लैब नहीं एमफोटरिक मेटल नहीं बेरियम हाइड्रॉकसाइड का इलेक्ट्रो लिसिस कराएंगे 99.99% प्योर हाइड्रोजन मिलेगी प्योर मिलेगी ज्यादा नहीं बोले हम क्या बोले प्योर तो अगर प्योर बनानी हैं ज्यादा बनाने के लिए इंडरस्टी लगाएंगे अदे इंडरस्टी में क्या होता है गम कर्चच जदा बेने कर रहें हम प्योर की बात कर रहें प्योर हाइड्रोजन बनानी है तो किस से बनाएंगे बेरियम हाइड्रोकसाइड किस से बनाएंगे बेरियम हाइड्रोकसाइड से बनाएंगे बेरियम हाइड्रोकसाइड का इलेक्ट्रो लिसिस कराएंगे बेरियम हाइड्रोकसाइड का इलेक्ट्रो लिसिस अभी याद कर हैं फिर देखते हैं कि electrolysis कराने पर कैसे hydrogen gas बन जाएगी अगर आपसे question पूछेगा सबसे pure hydrogen कैसे बनाई जा सकती है barium hydroxide के electrolysis से barium hydroxide के electrolysis से barium not beryllium not beryllium barium hydroxide के barium high barium hydroxide के electrolysis से pure hydrogen बना सकते हैं आज आओ heading है commercial production of hydrogen point number two जड़ा ध्यान दो point number two क्या मिला हाई purity 99.95 परसेंट से भी ज्यादा डाई hydrogen is obtained by the electrolyzing warm aqua solution of barium hydroxide solution between the nickel electrode बहिया जब electrolysis होती है तो electrolysis तो लगाना ही पड़ता है अब यह electrolysis है क्या वो अभी बता रहे हैं क्योंकि बिना electrolysis के आप अगले आगे के पहला मेथड दूसरा मेथड तीसरा मेथड चौथा मेथड समझी नहीं होगे तो electrolysis बतानी पड़ेगी electrolysis बुक की लेंग्वेज में सुनना फिर मेरी लेंग्वेज में बुक की लेंग्वेज में electrolysis क्या है बोलता है electrolysis takes place between two electrodes that is anode and cathode oxidation takes place at anode reduction takes place at cathode when DC will be direct passes in the aqueous solution यह बुक की लेंग्वेज में मेरी लेंग्वेज में electrolysis का मतलब है किसी के चार्ज को खतम करना यह मेरी लेंग्वेज में बुक की लेंग्वेज अगर बनाना चाहोगे तो मेरी लेंग्वेज से बहुत आसानी से connect करके अपने आप बना लोगे याद नहीं करना पड़ेगा बुक में क्या लिखा हुआ है बुक में लिखा हुआ है electrolysis takes place between anode and cathode oxidation takes place at anode reduction takes place at cathode when DC current will be passes in the aqueous solution जब direct current pass करते हैं तो oxidation anode पे होता है reduction cathode पे होता है इसी को हम लोग क्या बोलते है electrolysis मेरे इसाफ से electrolysis का मतलब है किसी के charge को खतम करना अब इसी point से बुक वाली definition आप अपने आप बनाओगे जड़ा ध्यान देना बोलो जिंग पे चार्ज कितना है प्लस टू है हमें इसका चार्ज खतम करना चार्ज खतम करने के लिए जो मेरे पास हथियार है वो इलेक्ट्रोन है बुला साफ तुम्हें पास इलेक्ट्रोन है इलेक्ट्रोन से ही तुम्हें चार्ज खतम करना है तो अगर किसी पे प्लस है तो इलेक्ट्रोन फेक के मार दो माइनस है तो इलेक्ट्रोन निकाल लो अगर plus है तो electron जोड़ दो, charge खतम हो जाएगा, minus है electron निकाल लो, charge खतम हो जाएगा, कितना plus है, 2, 2 electron जोड़ दो, 2 minus 2 plus को खा गया, charge हो गया, खतम, charge कितना, plus 2, charge कितना, plus 2 से 0, याद दिलाओ, reduction, आगया, एक्चल में यह था, ZnCl2, और जब यह आइनाइस हुआ था, so Zn plus 2 बना था, और 2Cl minus, अब यह है, minus, अब क्या किया, electron निकाल लिया, तो क्या बन गया, Cl2, यहाँ पे charge माइनस में था, यहाँ पे 0, माइनस से 0, बढ़ा या घटा, बढ़ा, बढ़ने का मतलब, अब सुनना, एक सिंपल सी बात, अब लोग बाहर से आते होगे, लखनोर से कोई, गोरगपूर से कोई, मलियाबाद से, कोई कहीं से बाहर से अपना काकादों में आ आते हो काकादों में, तो अपने दोस्त यार को बुलाते हो, एक दम तैजीव से, भाई जी एक मिट यह का में, मलब तैयार से एक दम, जब कानपूर में 6-7 मेने रह लेते हो, तो दोस्त को बुलाना हो, भूला, बूला, यहाँ इथा लादा हो, ओ, ओ का मतलब, ऑक्सिडे जोड़ना मत, हम जो बोलते हैं, पंदा साल बाद, वो भी लिख लिया करो, वो भी लिख लिया करो, तुम बखलोन, समझ लो बैटा, भी लिख लिख लिए ना परसान मत हो, ध्यान दोने ज़रा, ऑक्सिडेशन में से कहाँ पर होगा, एनोड पे, तो बच्चा क्या, एरक् याद रखो, O-A, O-A, Oxidation, एनोड, Reduction, कैथोड, Oxidation हुआ, एनोड पे, Reduction हुआ, कैथोड पे, हमने अपनी डेफिनिशन आपको बताई, कि किसी के चार्ज को खतम करने को क्या कहते हैं, Electrolysis, हमने अपनी डेफिनिशन के काम कर दिया, अब बुक वाली डेफिनिशन सुनन Oxidation takes place between two electrodes, that is, anode and cathode, Oxidation takes place at anode and reduction takes place at cathode, खतम तो होगी यार, तो जब चार्ज खतम करोगे, तो अपने आप, अपने आप में दिखने लगेगी क्या है, किसी के चार्ज को खतम करने को, Electrolysis कहते हैं, जब चार्ज खतम कर लोगे, तो अपने आप Oxidation and anode पे होगा, Reduction, पे होगा, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, Electrolysis, बताओ, तो बताओ, PURIST form of Hydrogen, किसके इलेक्टो, आवाज नहीं, किसके इलेक्टो, इससे बनाएंगे, Barium, Hydro, कौन सा इलेक्टोड लगाएंगे, कौन सा इलेक्टोड, Nickel, कौन सा इलेक्टोड लगाएंगे, Nickel, कौन सा इले किसे बनाएंगे barium hydroxide के electrolysis से barium hydroxide के electrolysis से कौन सा electrode लगा के nickel electrode लगा के अब एक काम करो जहां पर heading है electrolysis उपर जगे है न अपने पास हां उपर लिखो यहां पर लिखो यहां पर यहां पर electrolysis onotherapy to CEO electrolysis takes place between two electrode electrolysis takes place between two electrode that is anode and cathode अप्रोल एसा ब्रीक्ति तन अबस्टड़क है तेष अन्टे रिकत्रोबक ऑन्टे टीषा ते एंडे कंटे टेशिस्टर शित्टड़क से एंडे अटब। Oxidation takes place at anode Reduction takes place at cathode Oxidation takes place at anode Reduction takes place at cathode लिखा भी या? और करके लिखो और तुम खाली क्यों बैठे बेटा? तुम इसमें लिखो? पेंसिल से लिखो? पेंसिल लिखना? तो पेंसिल लिखो? और किसी आइन के चार्ज को खतम करने को electrolysis कहते हैं और किसी आइन के चार्ज को खतम करने को electrolysis कहते हैं देख लिखा भी या? और भई बताओ किसके electrolysis से हम लोग 99.95% प्योर हाइडूजन बना सकते हैं? बेरियम बेरियम ना? बेरियम हाइड्रोकसएड बोलो इलेक्टरोड कौन सा? निकल बोलो मेरे भई एमफोटरिक मिटल सारे बोल दो लाइन से फटाक से हाँ SN, GDN तुम बोलो इन मिटल को किससे रियक कराएं कि हाइड्रोजन गैस बन जाए? इन मिटल को किससे रियक कराएं कि हाइड्रोजन गैस बन जाए? स्ट्रॉंग बेस से किसी भी स्ट्रॉंग बेस से रियक कराएंगे क्या बनेगी? हाइड्रोजन गैस अगर लेब में बनानी तो कैसे बनाएंगे? बोलो बोलो लेब में बनानी है Zinc Zinc प्लस Dilute HCl Zinc प्लस डाल्यूट HCl Hydrogen gas बनेगी कहाँ पे? लेब में तुम बताओ Pure बनानी तो कैसे बनाएंगे? Barum Hydroxide के Electrolysis से Nickel का Electrode लगा के, सबसे Unreactive Hydrogen कौन सा? सबसे सबसे Reactive कौन सा? Atomic बिटल सबसे सब इब्जूब होने वाला कौन सा? Neuraly Born कौन सा? Nescent इतनी बाते याद रहेंगी? पक्का, next time पे सभी लोग NCRT के साथ ही मिलेंगे आज धाए विजे क्लास है सेम टाइम पे Hydro Carbon प्रेनिक के question बताने के लिए हमने पूरी अलग टाइमिंग दे दी है ठीक है? ओके धाई बजे क्लास है धाई बजे आओ तब बताएंगे टेस्ट की टाइमिंग ठीक? धाई बजे क्लास है आज Hydro Carbon